चलिए, कोर्टिक पॉल्नॉमियल, टेंडर फोर्म के हैं, AXK प्लस BX प्लस C, वेर, सबसे मेंग चीर बेटा, यह चीज़ आखना विशा, A should not be equal to 0, हाना, एक कोशन देखना, KXK प्लस 3X प्लस 9, यह पॉल्नॉमियल, K के किन वैल्यूस के लिए, यह पॉल्नॉमियल क्वालिटिक होगा, तो आप बोलोगे, Sir, K should not equal to 0, पर K 0 नहीं होना चीज़, बाकि जो मर्जी लो, हमेशा possible होगा, चाया K लो 9, चाया 5, चाया 4, जो मर्जी लो, हमेशा होगा, पर 0 होना चीज़, Sir, क्यों, अगर आपने 0 ले लिया, तो 0 इंटो XK, प्लस 3X, प्लस 9, 0X के खतम, 3X प्लस 9, और यह क्या हो गया, I is power 1, लेनेर एक क्वेश्यन बन गए यह तो, चलि, दिखते हैं, चलि, तो if root of partic polynomial, AXK plus BX plus C is alpha and beta, find the relationship between coefficient and the roots, यह topic हमारा करने हैं, देखें, अगर आपका polynomial, अगर equation कुद करी आई, क्या आपका polynomial AXK plus BX plus C है, ठीक है, बच्चों, तो आपको क्या निकारना है, दो चीज़े, एक तो sum of roots find करने है, alpha plus beta मतला हूँ, क्या हुआ, sum of zeros, sum of roots, या solution भी कहते हैं इसको, 9th class में यादर solution बोलते थे, sum of roots, 0, solution, इसे बोलते है, alpha plus beta, क्या formula होता है, minus B over A, या फिर minus coefficient, याद करो, coefficient हमने पढ़ा था, क्या होता है, coefficient of X over coefficient of X के थे, ठीक है, बच्चों, और ऐसे हम बात करें, product of zeros, इसे बें में drive कर सकते हैं, C over A, बच्चों, C over A, C क्या है, यहाँ पर, क्या होता है, हमने previous वीडियो में पढ़ा था, point one, point two में, था, यहाँ C क्या होगा, यहाँ C तो पता नहीं क्या होगा, value पता नहीं है, तो यहाँ पर variable होगा, नहीं, C क्या है, यहाँ एक real number है, ठीक है बच्यों? real number यह पता नहीं वह क्या है इसलिए हमने सी लिख़ा यह सी लिखा पर यह real number है जिसकी value हर position में fix होगी ठीक है जिसे कभी 6 होगी कभी 7 होगी तो यह constant यह constant ठीक है बच्चो तब दूखो यह कुंदни क्या है constant term over coefficient of x के बच्चो बात सुना हो तो सिंपल से हैं कुछ भी निया च्भाड़ा देखो सब के अपोन में लगा तो याद करने के दिक्कत दी नहीं है कि अगर आपको क्वार्टिक गिवन है पहले तो अगर आपको दो रूट्स की में एक लिकाट बनाते किया से अब क्वार्टिक पता है तो sum of roots और product of roots निकालते कैसे हैं देखिए क्या formula बना क्या formula बना देखिए sum of roots minus b over a product of roots बना c over a एक्षी सोचो क्या ये zeros है क्या ये coefficient है क्या ये coefficient है तो क्या ये relationship होई relationship का मतलब एक ऐसा formula जिसमें वो चीज़े हो क्या coefficients है quadratic polynomial के क्या zeros है और ये relationship है जब पोश्चन आता है verify the relationship between coefficient of coefficient and the zeros तो आपको ये proof करना होगा आपको quadratic को मैं ले क्या करना पड़ेगा factorize करना पड़ेगा पहले आपको जिस निकालने पड़ेगे फिस शो करना पड़ेगा कि उनका जो sum है वो minus का B over A same आ रहे है और यहाँ पे उनका product जो है और C over A same है हम करेंगे 2.2 में करेंगे मतलब mean चीज़ समझ आई बड़ी बड़ी बात अगर एक quantity given है तो sum of root क्या होता है minus B over A proto 0 क्या होता है C over A ठीक है चली यह थी NCID 2.2 का basic लेकिन बच्चों सिर्फ इतना enough नहीं क्योंकि CBSE यह नहीं कि सब इतना डालेगी वो कुछ extra question में डालती है अगर आप previous paper देखोगे न तो आपको मिलेंगे कुछ question पहरी बनते है क्या बनते है डिस्कस करते है पर एक बात फिरी क्लिया गरता हूँ पहला question अगर alpha beta zeros है तो क्या बिनाने आपको polynomial ठीक है polynomial बिनाने formula हो गया x square minus sum of zeros plus prototype zero एक पर जिरो नहीं लगा आएगा और डूसरा आपको equation given है टर्नेट फोर्म ही होती है x square plus bx plus c यह ज़रूरी नहीं है कि b और c होई यहाँ b और c zeros है हो सकता है ऐसा और आपको निकालना sum of zeros minus का b over a and alpha into beta c over a तो बचो NCRT के coding तो हमनी topic कवर कर लिया लेकिन exam CVSC exam के coding अभी खतम नहीं हुआ हमें थोड़े से relationship पढ़ने पड़ती है कि alpha और beta roots के अंदर हम और क्या relations बना सकते देखे आपको पता है कि एक quality के अगर आपको given है न ax square plus bx plus 6 तो और इसके roots अगर sorry इसके अगर roots alpha और beta root zero solutions alpha और beta कितना आगया minus का भी हो रहे और no doubt ये एक value होगी एक value हमें नहीं बता क्या है पर एक value होगी ऐसी ही आप लोग क्या करोगे alpha और beta निकालोगे that is also a value c over a constant value ठीक है बच्चो मतलब एक quality से हमें सिर्फ दो चीज़ मिल सकती है एक तो sum of root और एक product of roots ठीक है लेकिन examiner तो कुछ भी पूछ सकता है वो आप से पूछ सकता है नहीं बताओ alpha minus beta का whole square क्या होगा हमें तो आता नहीं तो एक relationship होती है देखते है क्या होती है वो कि alpha minus beta का square मतलब alpha plus beta का square ठीक है बच्चो alpha minus beta का square equal to alpha plus beta का square बहुत सिंबल है यहाँ minus यहाँ plus यहाँ सिंबल के minus तो minus 4 time alpha into beta first relationship मतलब अगर आप से बुचे alpha minus beta का square क्या होगा इस polynomial के अंदर या तो आप क्या करो roots पहले निकालो पहले आप roots निकालो scale for beta factor करके पर सभी polynomial के root factor possible नहीं होते तो हम लोग क्या करेंगे हम लोग पहले यह relation याद कर लिए second relation क्या होता है कि बच्चों अगर alpha minus beta का square यह है तो alpha minus beta क्या हो जाएगा obviously अंदरूट लग जागा है alpha plus beta का whole square minus का 4 alpha beta next आता है alpha square plus beta square अगर पुछा आप से अगर आप से पुछा जाए alpha square plus beta square क्या होता है हमारे पास तो value है नी हमारे पास तो सिर्फ दो चीज़े है alpha plus beta alpha minus beta मतलब आपको वो कुछ खाने कावन कर रहे है ठीक है लेकिन आपके पाँ जो available चीज़े है घर पे आप वो ही तो खाऊगी ठीक है तो देखें आपके पाँ दोई चीज़े alpha plus beta alpha minus beta आपको find एक करना है कि कोई relation होता है इनके अंदर याद करो alpha plus beta का whole square alpha plus beta का whole square क्या था alpha square plus beta square plus 2 alpha beta 2 alpha beta उदा किया तो minus का 2 alpha beta और ऐसे एक relationship हो रहे है alpha cube plus beta cube अगर आपसे यह पूछा है सिदा तो आपको यह तो निकाल रखा है आपने क्या विलिवाएगा इसकी alpha plus beta का whole cube minus का यादर से minus का 3 alpha beta और alpha plus beta अच्छो इसी चीज़कों मैं show कर देता हूँ आपको आप यहाँ भी दिख सकते हैं चीज़ोगो यहाँ पे एक formula plus है तो यहाँ minus आ गया कहने का मतलब examiner आपसे यह value पूछ सकता है ठीक है यह value पूछ सकता है और आपको सारी की सारी values में आपने वो values डाली है जो आपको पता है क्या आपको यह पता है यह पता है यह पता है यहाँ पे alpha plus beta और alpha minus beta कैसा निकालोगे पता है आपने आपको यह रहा तो यह इन नेक्स class में हम लोग topic cover करेंगे पूरा अभी सिरफ formula ताकि आप उनको इनको memorize कर लो basic relationship है ठीक है memorize कर लो तो कोई दिक्कत नहीं आएगे note करने न पोज करके next video में हम लोग 2.2 cover करेंगे कोई doubts हो तो आप comment कर सकते हो